नमस्ते छात्रों, YouTube channel IndiaOldDays में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम इस वीडियो में महासेनगुप्त और मालवा के राजा यशो यशोधर्मन् के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, गुप्तोत्तर काल काल के बारे में हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो आप प्लेलिस्ट गुप्तोत्तर काल में जाके और वहाँ से इन्फॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। और यदि आप लोगों ने हमारे YouTube channel IndiaOldDays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, चैनल को लाइक और शेयर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिलें और आप इतिहास विषय की अच्छे से तैयारी कर सकें। तो चलिए पढ़ते हैं महासेनगुप्त का इतिहास एवं मालवा का राजा यशोधर्मन्। दामोदरगुप्त के बाद उसका पुत्र महासेनगुप्त शासक बना। अफसढ लेख में उसकी शक्ति की प्रशंसा करते हुए कहा गया है कि वह वीरों में अग्रणी था तथा उसने समाज में सर्वश्रेष्ठ पराक्रमी होने का यश अर्जित किया था। लेख से पता चलता है कि उसने असम नरेश सुस्थि सुस्थितवर्मन् को लौहित्य नदी अर्थात ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर पराजित किया, जिससे उसका यश नदी के दोनों तटों पर गाया जाता था। यह पराजित नरेश हर्ष के मित्र भास्करवर्मा का पिता था। सुधाधर चट्टोपाध्याय का विचार है कि इस समय महासेनगुप्त मौखरी नरेश अवंतिवर्मा की अधीनता स्वीकार करते थे। इसी कारण महासेनगुप्त को महाराज धीराज महाराजा धीराज नहीं कहा गया है। उसने असम की विजय अपने सम्राट अवंतिवर्मा की ओर से ही की थी। रायचौधरी का विचार है कि महासेनगुप्त ने मौखरियों की बढ़ती हुई शक्ति से भयभीत होकर ही पुष्यभूति वंश में संबंध स्थापित किया था। आप देखिएगा मालवा का राजा यशोधर्मन्। गुप्तों की शक्ति को हूणों के ही समान गहरा आघात पहुंचाने वाली शक्ति यशोधर्मन् थी, जो 530 ईस्वी में मध्य भारत के राजनीतिक गगनमंडल में उल्का की भांति चमक उठा। मालवा के इस पराक्रमी नरेश की उत्पत्ति एवं प्रारंभिक जीवन के विषय में ज्यादा जानकारी तो प्राप्त नहीं होती है। मंदसौर के पास रिष्ठलपुर नामक स्थान से प्राप्त एक लेख में यशोधर्मन् के पिता का नाम प्रकाश धर्मन मिलता है। उसे अधिराज कहा गया है, जिसने तोरमाण को पराजित किया था। उसकी तिथि 515 ईस्वी है। यशोधर्मन् की सैनिक उपलब्धियों का विवरण हमें मंदसौर के दो अभिलेखों से प्राप्त होता है। इसमें एक की तिथि मालवा मालव संवत् पाँच सौ नवासी अर्थात 532 ईस्वी है तथा यह उसकी विजयों का संक्षिप्त विवरण प्रस्तुत करता है। पूर्व के पूर्व के कई अत्यंत शक्तिशाली राजाओं तथा उत्तर के अनेक राजाओं को हराकर उसने राजाधिराज परमेश्वर की उपाधि ग्रहण की। विन्ध्य तथा पारियात्र की मध्यवर्ती एवं अरब सागर तक फैली हुई भूमि में अभयदत्त उसके वायसराय के रूप में शासन करता था। इस संक्षिप्त विवरण की विस्तृत व्याख्या दूसरे लेख में हुई है, जो एक प्रशस्ति के रूप में है। इसके अनुसार उसने उन प्रदेशों की भी विजय की जिन पर गुप्त राजाओं तक का शासन स्थापित नहीं हो पाया था और जहां हूणों की आज्ञा प्रवेश नहीं कर पाई थी। पूर्व में लौहित्य अर्थात ब्रह्मपुत्र नदी से लेकर पश्चिम में समुद्र तक तथा उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में महेंद्र पर्वत तक के प्रदेशों को उसने जीता। इसी अभिलेख में हूण नरेश मिहिरकुल को पराजित किए जाने का वर्णन भी काव्यात्मक ढंग से किया गया है। मंदसोर प्रशस्ति यशोधर्मन का चित्रण उत्तर भारत के चक्रवर्ती शासक के रूप में करती है। मिहिरकुल की पराजय यशोधर्मन की उपलब्धियों में से एक उपलब्धि थी। यशोधर्मन का उत्थान एवं पतन 528 से 543 ईस्वी के बीच हुआ था। मंदसोर प्रशस्ति में उसे जनेन्द्र कहा गया है। उसका पूरा नाम जनेन्द्र यशोधर्मन था और वह औलिकर वंश से संबंधित था। तो देखिएगा, इस वीडियो में हमने गुप्तोत्तरकालीन राजाओं के बारे में जानकारी प्राप्त की और इसी प्रकार से हम आपको इतिहास विषय के बारे में और भी जानकारी प्रदान करेंगे। तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।